तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram के ऊपर अपने या फिर किसी और के मैसेज को किसी को भी फॉरवर्ड कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अपने instagram के ऊपर किसी भी मैसेज को किसी को भी फॉरवर्ड करने के लिए सबसे पहले तो आप अपने instagram के ऐप को यहाँ से ओपन कर लीजिए। यहाँ से इसको ओपन करने के बाद सिंपली आप जब चैट वाले सेक्शन के अंदर यहाँ पे और यहाँ पे जाने के बाद सिंपली आपकी सारी चैट्स यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। आप सिंपली उस चैट को ओपन कर लीजिए जिसमें से आपने किसी मैसेज को फॉरवर्ड करना है। जैसे मैं यहाँ पे इस चैट को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। इसको ओपन करने के बाद आप सिंपली उस मैसेज को यहाँ पे निकाल लीजिए जिसको आपने यहाँ पे फॉरवर्ड करना है। जैसे मान लीजिए मुझे जो है आ, इस मैसेज को यहाँ पे फॉरवर्ड करना है, तो इसको फॉरवर्ड करने के लिए आपने सिंपली ये करना है, आपने सिंपली इसके ऊपर टच करके ऐसे होल्ड करके रखना है और उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे और यहाँ पे आपको सेकंड नंबर या फिर थर्ड नंबर पे फॉरवर्ड का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो आपने सिंपली उसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप सिंपली उस बंदे को यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए जिसको आपने इस मैसेज को फॉरवर्ड करना है। जैसे मान लीजिए मुझे जो है आ, इसको ये भेजना तो मैं इसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। आप एक साथ मल्टीपल बंदों को भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, उन सबको ये मैसेज फॉरवर्ड हो जाएगा। तो सिंपली उस बंदे को सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आपने जो है सेंड बटन पे क्लिक कर देना है और बस आपका ये मैसेज उस बंदे को अब फॉरवर्ड हो जाएगा। मैं अभी यहाँ पे इसको बैक करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे आप देखते हैं इस चैट में मैंने फॉरवर्ड किया था, तो देखिए यहाँ मैंने ओपन करा और आप देखते हैं अभी अभी ये मैसेज यहाँ पे सेंड हुआ है इस बंदे को और उस साइड से ये मैसेज यहाँ पे फॉरवर्ड हो चुका है। और इसी तरीके से आप किसी और के सेंड करे मैसेज को भी फॉरवर्ड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैं इस मैसेज को यहाँ पे फॉरवर्ड करता हूँ, तो सिंपली मैं इसके ऊपर टच करूँगा, होल्ड करूँगा और यहाँ पे फॉरवर्ड पे क्लिक करूँगा और दोबारा से मैं जो है इसी को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे सेंड बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो हमारा ये मैसेज भी उस चैट के अंदर फॉरवर्ड हो चुका है। तो मैं सिंपली जाता हूँ बैक में और यहाँ पे इस चैट को यहाँ पे ओपन करता हूँ और आप यहाँ देख सकते हैं ये मैसेज भी इस बंदे को यहाँ पे फॉरवर्ड हो चुका है। और हाँ, जब भी आप अपने खुद के मैसेज को किसी बंदे को फॉरवर्ड करोगे तो उसके ऊपर फॉरवर्डेड नहीं लिखा आएगा, लेकिन जब भी आप किसी और के मैसेज को किसी भी बंदे को फॉरवर्ड करोगे तो उसके ऊपर देखिए यहाँ पे इस तरीके से यहाँ लिखा आएगा फॉरवर्डेड मैसेज, मतलब सामने वाले को पता लग जाएगा कि आपने किसी और के मैसेज को उसको फॉरवर्ड किया है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से जो है आप अपने instagram के ऊपर अपने या फिर किसी और के मैसेज को किसी को भी फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching and bye bye.